आज मैं आपके साथ एक परफेक्ट रेसिपी शेयर करने वाले हूं जिन लोगों के पास तंदूर नहीं है तो वो घर में आसानी से कुगर में या किसी भी बड़ी तेकची में इस तरह की परफेक्ट रोटियां बना सकते हैं तंदूरी रोटि बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक कप जितना गंदूम का रटा रेना होगा नॉर्मल जो सबके ख़र में मौझूद होता है हस्पे जुलत इसमें आप नमक डाल दे इसको उच्छी तरीके से मिक्स करना होगा अब इसमें नीम गरम पानी डालने के बाद परफेक्ट इसकी डॉब बना दे जिन लोगों के पास तंदूर नहीं है या वो बाहर से लाने में थोड़ा सा परिशान होते हैं तो वो घर में आसानी से ये बना सकते हैं थोड़ा सा मेस में और पानी डालूँगी ताके परफेक्ट तरीके आर्टा बन जाए अगर आपके पास इस तरह का आर्टा बना हुआ फिर्श में पढ़ा हुआ है तो सिंपल आप 5-10 मिनट में ये तंदूरी रोटियां घर में बना सकते हैं इस तरह का जब आपका आटा बन जाए तब आप इसका एक पड़ा बना कर 5-10 मिनट के लिए इसे कवग अकर छोड़ दे त्यूंकि आटी को रेष देना जरूरी होता है इसी से आपके रोटियां परफेक्ट बन कर त्यार होगी कोई भी अगर आप मज़िदा डिश बना रहे हैं तो इसके साथ इस तरह की रोटियां जरूर बनाएगा पांच मिनट के बाद इसके कवग को में अटा दूंगी अब इससे 2-3 मिनट तरह गुनना होगा ताके जो अटा है वो परफेक्ट बन कर त्यार हो जाए इस तरह के उज़ादा मज़िदा रेसिपीस मेरे पेच पे मुझूद है अब इसका एक पेड़ा बना कर थोड़ा सा मेश के पर ओयल लगा कर 2-3 मिनट के लिए छोड़ दूंगी क्योंकि जब हम आठे को रेस्ट देते हैं तो परफेक्ट तरीके से हमाई रोटिया बन कर त्यार हो जाती है अब यह आठा बिलकुल बन कर त्यार हो चुका है काउंटर पर थोड़ा सा मेदा डर्स करने के बाद इसकी में छोटे से पेड़े बना दोंगी ताकि तमाम रोटिया जो है वो एकी साइस की बन कर त्यार हो जाए यह तंदूरी रोटी परफेक्ट और आसानी से मैं आपको घर में बनाना सिखाऊंगी अब इस पे आपको सुका मेदा डर्स करना होगा तमाम पेड़ों को बना कर एक साइड पे आप रखते जाए और इसे कवर करकर रखते ताकि पेड़े जो हैं वो सुके ना अब आपको एक पेड़ा लेना होगा इस पे आप सुका मेदा डर्स करने के बाद जैसे हम घर में रोटियां बनाते हैं बिल्कुल इस तरह आपको इसको बिलना होगा बिलन की मदद से आप इसे रोटी की शेप दे दे अक्सर हमारे घर में इस तरह की रोटियां बनाई जाती हैं तो आटा हमारे घर में मुझूद होता है तो पर्फेक्ट आप तंदूरी रोटी घर में आसानी से बना सकते हैं इस पर आपको थोड़ा सा सुका मेदा और लगाना होगा ताकि अची तरीके से ये रोटी की शेप में बन जाए जब इस तरह आपकी रोटी बन कर त्यार हो जाएगी तब आपको ये करना होगा कि आपको पानी लेना होगा इसके उपर आप पानी लगा दें, थोड़ा से जादा आपको पानी लगाना होगा, ताकि रोटी जो है वो बिल्कुल गिली हो जाए, सारी रोटी के उपर इस तरह आपको पानी लगाने के बाद, एक आपको कपड़े को इस तरह फॉल्ड करना होगा, कपड़े के उपर आप इसकी उल्टी वली साइट रखते हैं, जो पानी वली साइट है वो आपको उपर रखनी होगी, प्रेशर कुकर को मैंने गरम कर दिया है, अगर आपके पास इस तरह का कुकर नहीं है, जो नॉर्मल हमारे घर में बड़ी सी देख जा होती हैं, वो भी आप इसमें इसमें इसमे चिपक जाएं, जब दोनों रोटियां लग जाएं तब आपको इसको लो फ्लेम पे फिर से रखना होगा, और इसे आप हलका सा कवर कर दें, ताके जो रोटियां है वो ची तरीके से बन कर त्यार हो जाएं, दो मिनट के लिए मैंने से कवर कर दिया था, आप देख सकते हैं कि रोटियां जो है वो फोलना शुरू हो चुकी है, अब आपको इसको उल्टा करना होगा, ताके आप से इसका कलर जो है वो परफेक्ट तरीके से आजाएं, उपर वाला कलर आप से ही आता है, जब आप कूकर को उल्टा करेंगे, तो एक से दो मरतबा आप इसको देखें, ताके कलर जो है वो जादर डाकना हो जाए, मेरी ये कोशिशे के सारी रेसिपी आपको परफेक्ट तरीके से दिखा सको, एक से दो मरतबा जब आप कूकर को सिधा करेंगे, तो आपको पता चलेगा, कि इसका कलर जो है वो कितने परफेक्ट तरीके से आज चुका है, अब अच्छी तरीके से आज चुका है, बिल्कुल इस तरह आपको कुकर को पकड़ना होगा, कुकर में जो हैंडल होता है, तो इस लिए ये परफेक्ट तरीके से बनकर त्यार हो जाती है, जब आपका कुकर जो है वो नॉर्मा टेप्रेचर पर आ जाए, तब आप रोटियों क किसी भी सालन के साथ खाएंगे, तो आपको बहुत ही शाहिए, अगर आपको ये रोटियों पसंद आई हो, तो मेरे पेज को जब लाइक करें, शेयर करें, और सबस्क्राइब करतें, ये रोटियों क्रिस्पी और मज़िदार बनकर त्यार होती है, सिंपल आप घर में आसा होता है उसी से आप इसको बना कर इंचोय कर सकते हैं